साथियों, इस कोरोना काल में आप सभी दिखा चुके हैं कि हमारी सिक्षा व्यवस्ता का सामर्थ कितना ज्यादा है। चुनोतियां अनेक थी, लेकिन आप सभी ने उन चुनोतियों को तेजी से समाधान भी किया। ओनलाइन क्लासीज, ग्रूप वीडियो कॉल, ओनलाइन प्रोजेक्ट्स, ओनलाइन एक्जाम। पहले एशे सब्द भी बहुत लोग ने सुने ही नहीं से। लेकिन हमारे टीचर्स ने, पैरेंट्स ने, हमारी युवाओं ने इने सहस्ता से दैनीक जीवन का हिस्सा बना दिया। साथियों, अब समय हैं कि हम अपनी इन ख्रमताओं को आगे बढ़ाएं। हमने इस मुश्किल समय में जो कुछ सीखा है, उसे एक नई दिशा दे। सवभाग्य से, आज एक और देश के पास बढ़लाव का बातावरण है, तो साथ ही नई राष्ट्रिय शुक्षानिती जैसी आधुनिक और फुचरिस्टिक पॉलिसी भी है। इसलिए पिछले कुछ समय से देश लगातार एजुकेशन सेक्टर में एक के बाद एक नए निनने ले रहा है, एक ट्रांस्फरमेशन होते देख रहा है। और इसके पीछे जो सबसे बड़ी शक्ती है, उस और मैं आप सभी विद्वानों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। यह अभ्यान केवल पॉलिसी बेज नहीं है, बलकि पार्टी सिपेशन बेज हैं। NEP के फर्मिलेशन से लेकर इंप्लिमेंटेशन तक हर स्तर पर एकेडेमिशन्स का, एक्सपर्स का, टीचर्स का, सबका योगदान रहा है। आप सभी इसके लिए प्रसुंसा के प्रात्र है। अब हमें इस भागीदारी को एक नए स्तर तक लेकर जाना है।